सो हेलो गाइस कैसे हैं सब लोग सोगाइज आज़के वीडियो आप लोग के लिए बहुत जादा ही में इधार होने वाला है क्योंगी है इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा CS rank के लिए जो top 10 best guns रहेगा आप लोग के लिए जो अलग-अलग situation में आपको बहुत जादा ही help करेंगे वह सब कुछी मैं आप लोग को इस वीडियो में बोल दूँगा क्योंगी देखो बहुत सारे player का एक confusion रहता ही है कि हम लोग को क्या gun लेना चाहिए ताकि हम लोग हर एक round easily जीत पाए क्योंकि लोग CS rank में कुछ limited guns ही available होता है तो उसमें से ही आप लोग को guns लेना पड़ता है और उपर से update के बाद मैं लोग कुछ ना कुछ gun में change होता ही रहता है तो आप लोग को best top 10 gun रहेगा आप लोग के लिए वह सब कुछ में आप लोग को इस वीडियो में बोल दूँगा यार तो वीडियो बहुत ही ज्यादा ओपी होने वाला है और जो मेरे पुड़ाने सब्सक्राइबर हो ना मुझे पता ने क्यों यूटूब मेरा वीडियो आप लोग को तक नहीं पहुचा रहा है मलें यूटूब के सस्टेनश आपको तो पता ही तो एक बार आप लोग ना चैनल को अन सब्सक्राइब कर देना और प्रेंट लिए लुटूब है यह जादा है चलता है और यह इस गन का एडवांटेज है कि इस गन का एक ही डिसाइडवांटेज है कि इस गन में हैड शॉट काफी जादा कम लगता है क्योंकि देखो MP5 में एक्विडेसी बहुत जादा होता है तो इसलिए आपका जो एम है वो बॉड़ी पे जादा अठका रहता है है एड पे नहीं जाता है तो आपका है ये हीन ज northwest से उसकते सब्सक्राइब चेमें और यह अच्छा चीज जो बागी सारे एयर प्रेंड वह बहुत ही ज्यादा है बहुत ही यल्दी गोली निकलता और इस चैबिलीटी भी अच्छा है है शोट भी काफी जादा अच्छा लगता है आप लोग मेरे को बोलोगे कि अभी रूप भाई आप तो बोलोगे एक सेमेट एक बहुत ही जादा ओपी लोग नेज गन है पर फिर भी आप इसको मलब लिस्ट में नाइंग नमबर पे क्यों रगए क्यों है इसके उपर भी म अभी बहुत बंदे शौक हो जाएंगे कि मैंने मेटी नमबर पे क्यों रखा इसे उपर क्यों नहीं रखा गाईज दो इसका एक ही रिजन है कि अभी में आप लोग दो गोली बंदे को मारोंगे ना और बंदे का लेवल 3 वेस्ट है तो बंदा नहीं होगा उल्टा उसके सब्सक्राइब करें तो इसलिए एक प्रॉब्लम है अगर आप लोग को मारना नहीं आता आप लोग बॉड़ी बॉड़ी मारोंगे बंदा का बंदे का लेवल 3 वेस्ट है तो उल्टा आपको ही मार देगा तो इसलिए मैंने मैंने नमबर रिलिस पे लखा है तो कर चलो मैं अब लोगो सेवें नमबर गन बताता हूं गाईज जो सेवें नमबर गने वो है काईज उजी अब मुझे पता है आप लोग लिटरली शॉक हो जाओगे कि मैं उजी का बात क्यों कर रहा है अब गाईज देखो यह गन बहुत ही जादा ओपी है इस गन का जो रेटा फार है में रिकॉल कर जाता है डैमेज भी कम लगता है पर शॉर्ट रेज में ना कत्य बवाल चलता है तो और कोई बंदा आपके एक दम शॉर्ट रेंज में आ जाए न तो आपने को इस गन का एक प्रॉब्लम है कि इस गन में इतना सादा रेटा फार है तो इस वाज़े से बहु पर इस गन में एक प्रॉब्लम में मिड रेंज में थोड़ा रिकॉल कर जाता है वाकि आप लोगों के लिए बहुत ही जादा ओपी साबित हो सकता है और देखो मेरे को आप लोग को एक चीज़ बोन ला था कि देखो जैसे कि आपको पता हिए कुछ दिनों बाद मेरा मेरा सब्सक्राइब हो जाएगा यूटूब में आप लोग मेरे को जल्दी सल्दी इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर लेना क्योंकि इंस्टाग्राम में मैं अब मेरा पोस्ट जा लूँगा तो आप लिए उदर से इसली देख पाऊंगे तो मेरे को इस वीटो को देखने के बा सब्सक्राइब होता है और आप लोग M1014 से दमादम एनिमी को मार सकतों सिर्फ आप लोग को एकी चीज ध्यान रगना कि आप लोग को जितना हो सके उतना मलब क्लोस रेंज में फाइड लेना है और अगर एनिमी देख लिया कि आपके पास M1014 है तो वह तो आपके में जाएगा आपको मानने के लिए तो तब आप लोग को उसके पास मलब लुवल लागा के जाना है और एक्दम क्लोस रेंज में बंदे को मानना है गाई जो फोट नमबर पर गान आता है वह तो यह तो एक वन्टैप गने तो आप लोग वन्टैप इस गन से बहुत ही जा बाद सेमी यह तो मलब फोट नमबर गन पोजिशन में एस ती एटी और वुट पेकर दोनों ही है बाकी मलब दोनों में से कोई भी एक गन आप लोग ले सकतो और यह दोनों गन में सिर्फ एक ही डिसाइडवांटेश है कि यह दोनों गन में रेट आफ फायर थोड़ा कम है इस गन का सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है कि अगर आप लोगो फायदा नहीं देखा क्योंकि अगर आप लोग यह बॉड़ी बॉड़ी मारने जाओंगे ना तो सामने वाला बंद आपको मार देगा क्योंकि इस गन में रेट आफ पायर में तो शौर्ट रेंज में अगर आप उतना भी जाधा है नहीं करेगा पड़के अगर आप लोगे लिए गलाईज चौट ने से मेरे जाधा बढ़िया जबसे बढ़िया जो लगता है वह उपर से इस गन का रेट आप बी है तो कोई बंद आपके शौर्ट रेंज में आ जाता है ना और आपके पास तो आप लि बहुत जादा चलता है यार मलब बंदा आएगा ना अगर शौट में अगर बंदा आएगा ना तो आप लोग मैं से लिए मैं सेट नमबर पॉजिशन में रखाऊ चलो मैं भी आप लोगो जल्दी से जल्दी कॉमेंट कर दो कि आप लोगो कौन सा गन लग रहा है जो चलो फाइनली फर्स नमबर पे गन आता है वह एक उपी उपी बहुत ही जादा एक और मैक्सिमम सब को इस उपी यूज करते हैं क्योंकि यह गन भाई बहुत ही जादा उपी लगता है डेमेज भी जादा ओपी और इन सब गन के अलावा हमारा सबसे प्यारा दूलारा तो वैसे आप लोग इन सब गन के साथ ही ले पाओगे और बाइदा वे अभी चलो मैं अभी अभी अब लोगो जब बेस्ट गन कॉमिनेशन रहेगा आप लोग के लिए मैं अभी आप लोग को बता देता हूं देखोगा अगर आप लोग एक शॉर्ट एंज प्लेयरो तो अगर आप लोग एक लोग लोग उसके साथ असी एटी और मलब उजी ले सकते हो यह गन कॉमिनेशन आइटिंग सबसे बेस्ट रहेगा आप लोग के लिए और बाइदावे आप लोगो क्या क्या गन कॉमिनेशन अच्छा लगता है मेरे को कॉमेट से बता देना और इन सब लाइक कर देना सो गई चलो फिर मिलतें किसी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई